Mobile shop business को 2023 में आप कैसे शुरुआत करेंगे, जो सवाल मेरे मन में चल रहा है वो सवाल आपका भी हो सकता है। जैसे कि देखिए, जब लोग मोबाइल ऑनलाइन पे खरीद रहे हैं तो ऐसे में mobile shop business को हम क्यों करें? या फिर दूसरा देखिए, आपके mobile shop में कस्टमर क्यों आएंगे जब बाजू में और भी दुकानें होंगे जो कि बहुत दिनों से चल रहा हो। या फिर तीसरा देखिए, आप कस्टमर का कौन सा ऐसा बर्निंग प्रॉब्लम को सॉल्व करेंगे अपना mobile shop business में। ये तीनों का आंसर आज इस वीडियो के अंदर आपको मिल जाएंगे। और इसके अलावा आप जानेंगे mobile shop business को शुरुआत करने के लिए आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा, कौन सा लोकेशन पर आपको शुरुआत करना चाहिए और आप मार्केटिंग कैसे करेंगे। यानी देखिए, आपका मन में नॉर्मली ये भी सवाल हो सकता है, अगर कोई mobile shop को ओपन करना चाहेंगे तो कुछ कंपनी का मोबाइल को खरीद लेंगे और खुद का ज़मीन या फिर रेंट पर एक ज़मीन लेके अपना mobile shop को शुरुआत कर देंगे, तो इसमें कौन सी बड़ी बात है। देखिए, आप ऐसे बिल्कुल कर सकते हैं, परंतु ऐसे करने पे देखा गया है 100 में से 80 mobile shop एक साल के भीतर बंद हो जाते हैं। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कस्टमर का ट्रेंड को समझ नहीं पाते हैं, प्रॉपर बिजनेस प्लानिंग ना होने के कारण फाइनेंशियल लॉस देखने को मिलता है। यानी 100 में से 20 दुकानें जो कि आगे चल पाते हैं। तो मेरा कोशिश है और मैं ये चाहता हूँ कि आपका दुकान उस 20 के अंदर शामिल हो जाए। तो फिर चलिए शुरू करते हैं। अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर जरूर करें। नमस्कार, मैं Bijay kumar, Business Consultant. अब देखिए, mobile shop business में लोकेशन बहुत ही महत्वपूर्ण है। यानी आपके लोकेशन में जो लोग रहते हैं उनके बारे में आपको रिसर्च करना होगा। यानी आपके जो कस्टमर होंगे वो कौन सा मोबाइल कितना प्राइस पे खरीद सकते हैं। या फिर दूसरा देखिए, आपके लोकेशन पर लोग ज़्यादातर कीपैड मोबाइल का खरीदते हैं या फिर स्मार्टफोन का खरीदते हैं। और तीसरा देखिए, आपके लोकेशन पर लोग कैश पेमेंट पर खरीदना चाहते हैं या फिर ईएमआई पर खरीदना चाहते हैं। या फिर चौथा देखिए, आपके लोकेशन पर मोबाइल को खरीदने वाले कौन है, यूथ है या फिर कोई और। क्योंकि देखिए, जो यूथ है ना, 18 एज से लेके 30 एज के भीतर इनको ज़्यादातर स्मार्टफोन चाहिए। और स्मार्टफोन के अंदर देखिए अच्छे कैमरा, अच्छे बैटरी और अच्छे राम और रोम होना चाहिए। तो इसका प्राइस आप डिसाइड कर सकते हैं 15 से 30 हज़ार के बीच में, क्योंकि नॉर्मली 15 से 30 हज़ार के बीच में ना अच्छे फीचर वाला मोबाइल मिल जाते हैं। और पांचवा देखिए, अगर आपका इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है तो फिर आप अपना mobile shop को सिटी में ओपन करना चाहिए, क्योंकि सिटी में देखिए शॉपिंग मॉल होता है और शॉपिंग कॉम्प्लेक्स होता है, तो आप शॉपिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर भी शुरुआत कर सकते हैं, या फिर बिजनेस सेंटर होता है। देखिए, ये ना आपके लिए एक बिल्कुल एक आइडियल लोकेशन होता है, क्योंकि कभी-कभी कस्टमर जो है एक दुकान को ना जाते हुए मार्केट को चले जाते हैं जहाँ पे बहुत सारे दुकान होते हैं, वहाँ से ख़रीद लेते हैं। तो ऐसे में अगर आपका mobile shop मेन मार्केट में होगा तो आप इसका बहुत ज़्यादा बेनिफिट ले सकते हैं। अब देखिए, mobile shop business में आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना होगा। देखिए, आपका जो इन्वेस्टमेंट है ना, ये सबसे पहले डिपेंड करता है आपका लोकेशन, यानी आप कौन सा लोकेशन में अपना बिजनेस को शुरुआत कर रहे हैं।
आप सिटी में ओपन कर रहे हैं या फिर गांव में ओपन कर रहे हैं, क्योंकि उसके हिसाब से आपको रेंट देना होगा। यानी आपको एक स्पेस की ज़रूरत होगी, एक ज़मीन की ज़रूरत होगी। और शुरुआती में देखिए डेढ़ सौ से लेके दो सौ स्क्वायर फीट ज़मीन पर आप अपना mobile shop को शुरुआत कर सकते हैं। और दूसरा आपका इन्वेस्टमेंट होगा इन्वेंट्री के ऊपर, यानी आप कितना मोबाइल और कितना एसेसरी खरीद रहे हैं। देखिए जहां मोबाइल की बात है तो भारत में सबसे ज़्यादा जो बिकने वाला मोबाइल है वो है Samsung, Xiaomi, Vivo, Oppo, Realme, OnePlus, Poco, Moto, Nokia, Honor, Lava. इनमें से कौन सा ब्रांड को आप अपना इन्वेंट्री में सबसे ज़्यादा रखेंगे ये डिपेंड करेगा आपका मार्केट रिसर्च के ऊपर। और ऐसे ही देखिए आपको एसेसरीज भी अपना इन्वेंट्री में रखना होगा। और एसेसरीज में देखिए charger, mobile cover, tempered glass, Bluetooth, earbud, headphone, data cable, OTG cable, power bank, selfie stick, smart watch, tripod, ऐसे कुछ एसेसरीज को आप अपना इन्वेंट्री के अंदर रखना होगा। तो इसके ऊपर भी आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। और इसके साथ देखिए आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा अपना mobile shop को डिज़ाइन करने के लिए, यानी अंदर और बाहर आपको डिज़ाइन करना होगा, अट्रैक्टिव बनाना होगा ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके mobile shop को विजिट करेंगे। और इसके लिए देखिए आपका mobile shop के अंदर होना चाहिए counter, shelf, glass drawer, chair, computer, air conditioning, lightning, ये सारे चीज़ें आपके mobile shop के अंदर होना चाहिए और इसके ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट करना होगा। और फाइनली देखिए आपको मार्केटिंग के ऊपर भी इन्वेस्टमेंट करना होगा, यानी देखिए दो से तीन लाख इन्वेस्टमेंट करके भी आप mobile shop को ओपन कर सकते हैं, परंतु पाँच से दस लाख अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो एक बढ़िया mobile shop को आप ओपन कर सकते हैं। अब देखिए mobile shop business में मार्केटिंग, देखिए जो आपके कस्टमर होंगे वो कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आपके mobile shop पर आएंगे और जो आपके कस्टमर नहीं है वो कैसे आएंगे, यानी ज़्यादा से ज़्यादा लोग कैसे आपके mobile shop पर आएंगे। क्योंकि देखिए जितना ज़्यादा भीड़ होगा उतना ज़्यादा चांसेस है कि आपका mobile shop पर प्रोडक्ट बिकेगा। तो इसके लिए किसी भी तरीके से कस्टमर को आपका mobile shop को विजिट कराना चाहिए। तो इसके लिए सबसे पहला मार्केटिंग स्ट्रेटेजी है डिजिटल मार्केटिंग। यानी डिजिटल मार्केटिंग में देखिए फेसबुक, इंस्टाग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब, ये जो चार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म है ना, इसमें आपको डेली बेसिस में कुछ ना कुछ पोस्ट करना होगा ताकि ऑर्गेनिक कस्टमर आपको बहुत ज़्यादा मिलेंगे। यानी फेसबुक की अगर हम बात करें तो आप अपना mobile shop के नाम पर एक फेसबुक पेज क्रिएट करके आप डेली पोस्ट कर सकते हैं। और इंस्टाग्राम की अगर हम बात करें तो देखिए जब कस्टमर आपके पास आते हैं, कोई भी प्रोडक्ट को ख़रीदते हैं तो आप उनके साथ एक सेल्फी ले सकते हैं या फिर छोटे-छोटे रील्स बना के आप इंस्टाग्राम पे पोस्ट कर सकते हैं और इसमें ना आपको बहुत ज़्यादा रीच मिलेंगे। और ऐसे ही देखिए यूट्यूब की अगर हम बात करें, जब आप mobile shop को नए ओपन कर रहे हैं ना, तो साथ में आप एक नए यूट्यूब चैनल को भी क्रिएट कर लीजिए, क्योंकि देखिए नए ट्रेंड के हिसाब से जब आप मोबाइल का रखेंगे तो नए मोबाइल को आप अपना यूट्यूब चैनल पे अनबॉक्सिंग कर सकते हैं, क्योंकि देखिए नए मोबाइल का फीचर जानने के लिए कस्टमर हमेशा इंटरेस्टेड रहते हैं। और दूसरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजी देखिए स्पेशल ऑफर, यानी कोई भी कस्टमर जब आपसे नए मोबाइल को खरीदते हैं तो आप उनको कुछ फ्री दे सकते हैं, यानी मोबाइल के साथ मोबाइल कवर फ्री दे सकते हैं या फिर टेम्पर्ड ग्लास फ्री दे सकते हैं, ईयरफोन चार्जर भी आप दे सकते हैं।
यानी कस्टमर दोबारा आपके पास आने के लिए पिछली बार का खरीदारी में क्या बेनिफिट दे रहे हैं, ये सबसे महत्वपूर्ण है। और तीसरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजी देखिए कस्टमर एक्सपीरियंस, यानी आए हुए कस्टमर क्या एक्सपीरियंस लेके जाता है कि आपके शॉप के बारे में दूसरे को बताने के लिए मजबूर हो जाए। यानी आप ऐसा क्या एक्सपीरियंस दे रहे हो जो आपके कस्टमर को दोबारा आपके पास आने के लिए मजबूर कर रहे हो। क्या आप क्वालिटी प्रोडक्ट उनको दे रहे हो या फिर आप उनको राइट प्राइस पे प्रोडक्ट दे रहे हो। यानी अगर कोई ऑनलाइन पे जाके सर्च कर रहा है तो ऑनलाइन के मुकाबले में आप 200-300 कम प्राइस में आप उनको प्रोडक्ट दे रहे हो। या फिर देखिए आपका शॉप बहुत अच्छा डिज़ाइन के साथ आप नए ट्रेंड के हिसाब से बहुत ज़्यादा वैरायटी दे रहे हो ताकि कस्टमर आसानी से मोबाइल को कंपेयर कर पा रहे हैं। या फिर कोई पॉइंट का फैसिलिटीज़ आप दे रहे हो जो आपके कस्टमर को दोबारा आके किसी भी प्रोडक्ट को खरीदने पर पॉइंट का बेनिफिट मिल रहा हो। या फिर मोबाइल खरीदने के बाद वो पहले जैसे मोबाइल चला रहे थे, आप अपना थोड़ा सा टाइम निकाल के सारे सेटिंग करके दे रहे हो ताकि आपके कस्टमर को कोई परेशानी ना आए। या फिर देखिए मोबाइल खरीदने के बाद ना आप उनको कॉल करके पूछते हो, सर आपका मोबाइल कैसा चल रहा है, मोबाइल में कोई परेशानी तो नहीं है। अगर कोई परेशानी भी आता है तो आप हमारे पास लेके आ सकते हैं। यानी आप फीडबैक भी कलेक्ट करते हो। यानी आपके कस्टमर को दूसरे को रेफरेंस देने में आप कोई भी कसर नहीं छोड़ रहे हो। जो कि मैंने शुरुआती में बताया था कि आपके mobile shop में कस्टमर क्यों आएंगे जब बाजू में और भी बहुत सारे दुकानें हैं, या फिर ऑनलाइन लोग खरीदते हैं, आप mobile shop क्यों ओपन करेंगे, ये इसका आंसर है। और तीसरा मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के अंदर देखिए सर्विस। देखिए ये जो सर्विस है ना, सारे गेम यहीं पर है, क्योंकि कस्टमर आपसे मोबाइल तभी खरीदेंगे जब आपका सर्विस बेहतर हो। क्योंकि नॉर्मली सेलर कहता है मोबाइल बेचने के बाद अगर मोबाइल ख़राब हुआ तो आप सर्विस सेंटर चले जाइए, जिस भी कंपनी का मोबाइल है वो सर्विस सेंटर का चले जाइए। परंतु क्या वो सर्विस आप दे सकते हो जो कस्टमर आपसे मोबाइल को ख़रीदने के बाद नॉर्मली उम्मीद रखते हैं? यानी अगर मोबाइल में कोई ख़राब हुआ तो आप रिपेयरिंग करके देंगे और ज़रूरत पड़ने पर आप कंपनी से भी करा के देंगे, परंतु अपने कस्टमर को कोई भी परेशानी होने नहीं देंगे। यानी सर्विस के अंदर देखिए आप अपने कस्टमर को ना तीन चीज़ें ज़रूर पूछना होगा। जब कस्टमर आपका mobile shop को विजिट करके जाते हैं तो आप उनको पूछिए, सर आपका एक्सपीरियंस कैसा रहा, यानी सर्विस के बारे में पूछिए, अगर स्टाफ है स्टाफ का बिहेवियर के बारे में पूछिए, या फिर शॉप के बारे में आप पूछिए, या फिर दूसरा सवाल देखिए आप उनको पूछ सकते हैं मोबाइल कैसा रहा, यानी मोबाइल का फीचर, मोबाइल का क्वालिटी, मोबाइल का प्राइसिंग। या फिर तीसरा सवाल देखिए, क्या आप हमारे mobile shop के बारे में दूसरे को रेफरेंस देना चाहेंगे? अगर वो येस कहते हैं तो उनको पूछिए क्या चीज़ें उनको अच्छा लगा। अगर वो नो बोलते हैं तो उनको पूछिए क्या चीज़ें उनको बुरा लगा, जिसके ऊपर आपको काम करना होगा। और सारे गेम देखिए कस्टमर कन्विंस के ऊपर है। अगर कस्टमर एक बार कन्विंस हो जाता है तो फिर दस हज़ार का मोबाइल उसे बीस हज़ार का लगने लगता है और दूसरे को बहुत ही कॉन्फिडेंस के साथ वो बोलता है।
और फाइनली देखिए, आपको मोबाइल से जुड़ी सारे सर्विस प्रोवाइड करना होगा, यानी मोबाइल रिपेयरिंग का काम आप कर सकते हैं, एसेसरीज आप रख सकते हैं और सेल्फी स्टिक रख सकते हैं, स्मार्ट वॉच रख सकते हैं, ट्राइपॉड रख सकते हैं, यानी वन स्टॉप सॉल्यूशन, एक छत के नीचे आप सारे चीज़ प्रोवाइड कर सकते हैं। इससे क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर आपके mobile shop पर आएंगे और आप ज़्यादा प्रॉफिट कमा पाएंगे। देखिए, अगर आप खाली मोबाइल को बेचेंगे ना तो इसमें आपको कुछ फिक्स मार्जिन मिलेंगे, परंतु मोबाइल के साथ जब आप एसेसरी को बेचेंगे, मोबाइल रिपेयरिंग करेंगे, तो इसमें आपका प्रॉफिट मार्जिन और भी बढ़ जाएगा। तो ये तो था कुछ डिटेल mobile shop business को आप कैसे शुरुआत कर सकते हैं। इससे जुड़ी और भी अगर आपका मन में कोई सवाल है तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, ताकि उसके ऊपर दूसरा वीडियो बना के इस चैनल के ऊपर मैं अपलोड कर दूंगा। परंतु अगर आपको इस वीडियो से कुछ भी सीखने को मिला तो इस चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा लाइक और शेयर जरूर करिए। तब तक के लिए मैं Bijay kumar आप सभी लोगों को हृदय की गहराइयों से बहुत बहुत धन्यवाद।